नमस्कार दर्शकवृंद, Logical Agro Gyan में आप सबका स्वागत है। इस साल मैंने बहुत सारा खेती लगाया, बहुत परिश्रम किया, मेहनत किया, बहुत आनंद आया। और मैंने यहाँ पर आज खुद रोप रहा हूँ। और मैंने आज आपको कृषि संबंधी थोड़ा बहुत चर्चा करूँगा, जिसको सुनने के बाद आपको भी बहुत सारा ज्ञान मिलेगा और कृषि संबंधी का एक आनंदमय वातावरण आपको प्राप्त होगा। हमारा जीवन बचाने के लिए कृषि एक बहुत महत्वपूर्ण अंग है। कृषि को हम जब भी पूजा करना चाहिए, कृषक को और कृषि को पूजा करना चाहिए, क्योंकि इससे ही हमारा जीवन, हमारा जीवन यापन चलता है, हमारा भूख मिटता है। और हम परिश्रम करना कभी भी पीछे नहीं हटें। जितना आपका आसपास का ज़मीन है और जितना आप मेहनत कर सकते हैं, खेती लगा सकते हैं, जितना आपका क्षमता है, तो उतना अभी आप आलसी नहीं करके थोड़ा बहुत ज़मीन में खेती किया करो। इससे आपका परिवार भी बचेगा, आप भी बचेंगे और आपका छिमेक, एक राष्ट्र और एक भूखा आदमी जिसके पास पैसा है तो पैसा से वो किन के खा सकता है। और हमको पैसा से फिर, कृषकों को पैसा से फिर ज़रूरत के काम करने का एक मौका भी मिलता है। और कोई भी देश में सरकार, वहाँ का जो सरकार है, सरकार ने कृषकों को बहुत हेल्प करना चाहिए, बहुत सहयोग करना चाहिए, बहुत विषय में सहयोग करना चाहिए। उसको आर्थिक सहयोग, बीज बीजन का सहयोग, मल का सहयोग, मशीन औजार का सहयोग, औषधि, विटामिन, विषादी, ये सब कुछ का सहयोग करना चाहिए। और कृषकों का जो फसल उत्पादन होता है। उत्पादन के बाद कृषकों ने उस फ़सल को बिक्री वितरण करने में मुश्किल आता है। कभी कभी तो फ़सल बिकता है तो कभी कभी कोई सब्ज़ियाँ ऐसा चीज़ बहुत सस्ते दाम में भी नहीं जाता है। तो वहाँ पर कृषकों ने उसको सड़ा के, जोत के, ट्रैक्टर लगा के और वहीं पर सड़ने देना मजबूर होता है। और इस समय में सरकार ने कृषकों का क्षतिपूर्ति तो बेहरेंगे तो उसका जितना क्षतिपूर्ति हो रहा है कृषकों का, उसके अनुमान लगा के वहाँ पर थोड़ा बहुत कर्मचारी खड़ा के कौन कृषक ने कितना काम कर रहे हैं, वो पेपर में काम नहीं है, पेपर का कृषक का बात मैं नहीं कर रहा हूँ, मैं कर रहा हूँ तो रियल वर्तमान कृषक का जो खेती कर रहे हैं, आँखों से देख रहे हैं, आँखें के सामने है वो खेती, वो कृषक है, उसका फॉर्म दरता भी नहीं है, वो कृषक है, वो कहीं जाता भी नहीं है, पढ़ा लिखा भी नहीं है, और पढ़ा लिखा है भी वो खेती कर रहे हैं तो कोई भी कृषक खेती कर रहे हैं तो वो वर्तमान समय में कर रहे हैं तो उसका लेखा जोखा होना चाहिए। अभी ये बात बोलना नहीं चाहिए कि अभी ये कृषक फॉर्म दर्ता नहीं किया है और ये कर नहीं तिर रहा है, ऐसा बात बोलना नहीं चाहिए। तो कृषकों को कुछ भी पता नहीं होता है, उसका इतना समय कृषि में देना पड़ता है, वो खाने सोने, रात का समय, दिन का समय और 24 घंटे में 24 घंटे समय भी उसको कम पड़ता है। तो वो कौन कौन टाइम में कागज़ पत्र मिलाने के लिए जाएगा, किसी का साधन भी नहीं होगा, किसी के पास पैसा भी नहीं होगा, ऋण में होगा, तो वो आदमी कैसे जा सकता है। और उसको वर्तमान समय में सरकारी कर्मचारी खटा के उसको कहाँ पर कितना आदमी क्या क्या खेती कर रहा है और किन कौन खेती में घाटा हो रहा है, कौन खेती कौन खेती में क्षति हो रहा है, और वर्तमान कोई घुसपैठ, कोई अपना दाजू भाई इष्ट मित्र ये बोल के नहीं, और एक कृषक ने जो मेहनत किया है उसका सम्मान करके उसका क्षतिपूर्ति को आपूर्ति जब कृषकों ने आदमी ने करेगा सरकार ने करेगा तो उसके बाद ही कृषकों को भलाई मैं देखता हूँ। क्योंकि कृषकों का इतना खर्चा होता है, उसको जोताई के वक्त में ट्रैक्टर का खर्चा आता है, गोरू का खर्चा आता है और खेताला का खर्चा आता है, मल का खर्चा आता है, बीज बीजन का खर्चा खर्चा आता है, गोड़ मेल का खर्चा आता है, फ़सल टिपने का खर्चा आता है और उसमें औषधि, विटामिन का खर्चा आता है और लहरी खेती कर रहे हैं तो उसमें थाकरा, बाँस, रस्सी, ऐसा सब कुछ का खर्चा वहाँ पर इंक्लूडिंग होता है, जोड़िएता, जोड़ता है। और इससे आदमी का बहुत सारा लगानी कृषि में फंसता है, वो भी बहुत कैश, बहुत हार्ड कैश रुपया। उसको आपने कोई भी बाकी काम कराएँगे तो बड़ा मुश्किल होगा। सब कुछ मॉल में पैसा तीरना पड़ता है, ट्रैक्टर में पैसा तीरना पड़ता है, सब कुछ जगह में वहाँ पर पैसा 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 जाता है। और जब फ़सल को उत्पादन लेने का टाइम आएगा तो फ़सल से आमदनी नहीं होगा, फ़सल बिक्री नहीं होगा, फ़सल बेचने का मुश्किल होगा तो आदमी कैसे वहाँ से उत्पादन और नाफा, मुनाफा लेता है। कितना मुश्किल है, कितना कितना मुश्किल है तो वहाँ से मुनाफा कैसे लेगा? बड़ा मुश्किल है। तो उस वक्त में वो ऋण में जाएगा, उसका घर खेत होगा, उसने खेताला का कैसे तिरेगा, बेविजन का कैसे तिरेगा, दूसरा खेती उसने कैसे लगाएगा? तो वो खेती नहीं लगा सकते तो आत्महत्या करने के लिए मजबूर होगा, भूख से कृषक ही मरेगा। कितना खाएगा बंदा, कितना खाएगा कावली, सब सड़ के जा रहा है, कितना खाएगा गाजर, कितना खाएगा मूली। तो ये चीज़ का व्यवस्था, इस चीज़ का भंडारण, इस चीज़ का खरीद बिक्री, तो जितना कृषकों का उत्पादन होगा उतना सरकार उसको हैंड ओवर करना है और न्यूनतम मूल्य, उचित मूल्य में उसको कृषकों को देना है। अभी सरकार को भी थोड़ा मुश्किल हो रहा है तो मैं आपको लॉजिक बता दूँगा, एक तरीका बता दूँगा, तो इससे आप काम करेंगे तो कोई देश का भी ये समस्या हल हो जाएगा। पहले बात तो मैं, मेरा तरीका बताने से पहले बात तो मैं बताऊंगा, अभी का जो कृषि कार्य है वो बहुत टेक्निकल करना पड़ेगा। अभी बड़ा बड़ा मशीन आ रहा है, सब कुछ मशीन से हो रहा है। आपका कपड़ा, आपका जूते, चप्पल, आपका गाड़ी घोड़ा, ये सब कुछ बनता है ना, हाथ से नहीं, अभी मशीन से हो रहा है सब कुछ। मच्छी मारने के लिए ठुला बड़ा बड़ा पानी जहाज का मशीन का प्रयोग कर रहे हैं। पहले पहले मान्छे आदमी एक बांस में एक झूल डाल के और एक जाल डाल के, एक अंकुश डाल के उसको पकड़ते हैं। अभी बड़ा बड़ा पानी जहाज का प्रयोग करके एक ही दिन में कई टन मछली घंटों में उठा देते हैं समुद्र से। ऐसा टेक्नोलॉजी आ रहा है। अभी कृषि में भी एक आदमी ने एक ट्रैक्टर खरीद खरीदेंगे तो उसमें बहुत सारा मशीन खरीदेंगे तो ये संभव नहीं होगा, उतना जगह भी नहीं होगा। और काम कैसे करना पड़ेगा कोई भी देश ने तो एक बड़ा बड़ा एरिया में, बड़ा बड़ा क्षेत्रफल में एक लॉजिकल खेती लगाना पड़ेगा। कौन वातावरण में, पहाड़ में क्या होता है, तराई में क्या होता है, हिमाल में क्या होता है, कहाँ पर जड़ी बूटी होता है, कहाँ पर फल फूल होता है, कहाँ पर अन्न तरकारी एक फल, सब कुछ का एक मैनेजमेंट मिला के वहाँ पर बृहत रूप में बड़ा बड़ा मशीन का प्रयोग करके और वहाँ पर बड़ा बड़ा लगानी लगा के, एक एक छोटा मोटा कृषक का एक काम नहीं है, नहीं सकता है, नहीं कर सकता है, बहुत घाटा होता है और कर ही नहीं सकता है। अरबों लगानी होता है अभी कृषि में। और इसमें देश ने, कोई भी देश ने कृषि को शुरू करना चाहिए एक बृहत योजना बना के, और वहाँ पर वही देश का आदमी को रोजगार देना चाहिए। जो जितना टेक्निकल प्रोसेस है वो सरकार ने किया और खेती भी सरकार ने किया, और वहाँ पर जो कामदार है, जो रोजगार का व्यवस्था है, जो काम करने का है, वो काम करने के लिए वही गांव का, वही शहर का, वही ठाउँ का, वही जगह का आदमी प्रयोग कर करना चाहिए। इससे रोजगारी भी प्राप्त होगा, खेती का भी सुरक्षा होगा, एक सारा बहुत सारा सिस्टम भी मिलेगा। ये एक बात है। और दूसरा बात मेरा टेक्निकल क्या ये कोई भी देश को कोई मुश्किल नहीं होगा, कोई मुश्किल नहीं होगा। कैसे? तो आप एप्लीकेशन एक बनाइए और एप्लीकेशन में आपने सभी देशवासियों कृषकों का नाम दर्ज कीजिए।
और कितना जगह है किसके पास, कैसा जगह है, क्या होता है वहाँ पर, कौन कौन समय में क्या क्या संभावना है, सिंचाई का कितना व्यवस्था है, कौन समय में खेती कर सकते हैं, कौन खेती सबसे अच्छा होता है और वहाँ पर घूमती वाली क्या क्या हो सकता है, इसका रिपोर्ट एक देशव्यापी रूप में कुछ छोटे समय में लेना चाहिए, एक डाटा लेना चाहिए और डाटा लेके एक एप्लीकेशन बनाना चाहिए। और एप्लीकेशन अभी सभी के हाथ में स्मार्टफोन होता है। और क्या करना चाहिए तो कोई भी कृषक का वहाँ पर कोई टेंशन कृषक को क्या क्यों क्या खेती में अभी ऐसा लगाऊं, क्या खेती का भाग आएगा, क्या खेती का भाग नहीं आएगा। क्या होता है चितवन में, नेपाल के चितवन में कोई भी जगह में किसी किसी समय में देख रहा हूँ, कोई बार बंद ही बंदा खेती होता है, काउली काउली करेले ही करेला खेती होता है, बीघा बीघा खेती करते हैं। किसी को पास पता नहीं होता है कि कौन कृषक ने कितना खेती कितना जमीन में लगाया है, ये बात को पता नहीं होता है। यही बात को पता नहीं होने से उस सब आदमी का सब्जी मंडी जाता है तो मंडी में एक ही सब्जी पड़ता है बहुत सारी, और खरीद का जो मांग है उससे भी बड़ी थी वहाँ पर सब्जी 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 होता है। तो ऑटोमेटिक इस क्रम से भाग नहीं आता है। और हमने क्या करना चाहिए, एक देश में कितना सब्जी खपत होता है, हम कितना इस देश से इस देश से एक देश से दूसरा देश में पठा सकते हैं और कौन सब्जी कौन कौन टाइम में क्या क्या कैसे कहाँ कैसे तरीका से पठाना चाहिए, ये सरकार का काम है। और कृषकों को क्या देना चाहिए एप्लीकेशन में, तो कृषकों आपने दो साल पाँच साल और दस साल का एक डाटा है आपका, आपने इतने ज़मीन में ये एक खेती लगाई है, इसमें जितना फलेगा तो उतना हम सरकार का गाड़ी आके और सरकार ने इसको उठा देता है। आपका काम है सिर्फ खेती लगाना, थोड़ा बहुत लगानी भी कर देंगे तो लगानी करेगा पैसा जो हमने फसल उठाया था उससे ही कटाएंगे। और आपका जितना उत्पादन होगा, हमने जो किया है एप्लीकेशन में, जितना हम ऑर्डर कर रहे हैं खेती लगाने के, उतना ही करो। अब मैं समझा दूंगा कितना आसान है। अभी सॉफ्टवेयर का ज़माना है तो आपने एक पाँच साल दस साल के लिए एक कृषकों को आपने एक योजना दे दिया।
अभी आपने एक महीने छः महीना करेला लगाओ, उसके बाद वही जगह में करेला नहीं होता है और उसके बाद वहाँ पर घिरिमला लगाओ और ये चीज़ लगाओ और ये चीज़ लगाओ और उसके बाद कांकरा लगाओ और उसके बाद लौकी लगाओ, काउली लगाओ, उसके बाद बंदा लगाओ, मूली लगाओ। ये घुमती वाली का संरचना करके कौन जगह में कैसे कौन तरीका से करना है, एक बहुत वैज्ञानिक सिस्टम से, वैज्ञानिक तरीका से, कृषि वैज्ञानिक तरीका से कौन मिट्टी में क्या होता है उसका चेक जांच करके वहाँ पर एक खेती का शेड्यूल देना पड़ेगा। और वहाँ पर सरकारी कर्मचारी भी, एक पढ़े लिखा कर्मचारी जो उसका जांच बाँच करता रहता है, उसको भी वहाँ पर आदमी को देना चाहिए। और इसे करके एक एप्लीकेशन द्वारा सभी कृषकों को एक निश्चित ज़मीन में और खेती का हम निश्चित करेंगे तो इतने ज़मीन में, इतने नेपाल के और इंडिया के इतने ज़मीन में करेला है तो आदमी इतना है, करेला इतना खपत होता है, मूली इतना खपत होता है, काउली इतना खपत होता है, लौकी इतना खपत होता है और बहुत सारे क्या क्या फल फूल अन्न ये सब कुछ है, कितना खपत होता है और कितना हम सेल कर सकते हैं, तो उतना ही हमने ज़मीन को लगाना चाहिए। और उसको रैंडम करके हमने सॉफ्टवेयर के माध्यम से उसको जितना हम खपत करते हैं उतना ही हम कृषकों को मल्टीपल करके दे सकते हैं सॉफ्टवेयर के माध्यम से। सॉफ्टवेयर ने, कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर ने उसको बराबर कर देता है कौन का कितना खेती लगाना। किसी का बीसों बीघा ज़मीन होगा तो किसी का एक बीघा ज़मीन होगा, किसी का पाँच कट्ठा ज़मीन होगा, किसी का दो रुपये दो रुपये ज़मीन होगा। कृषक को बड़ा और छोटा भी हो सकता है और जितना जो भी कृषक है उसको कौन समय में क्या चीज़ लगाना है वो एप्लीकेशन द्वारा वहाँ पर उसको बता देना चाहिए। और बता देने से अब वो कृषक क्या करेगा, अपना जो शेड्यूल है एप्लीकेशन में आता है तो अपडेट होता है, बीबी बीच बीच हम अपडेट भी कर सकते हैं और मैंने ये साल किस खेती लगाना है वो अपडेट कर सकते हैं और वही खेती लगाएगा और जो खेती लगाएगा वो सरकार आके उसको उठा के ले देगा, लेके जाएगा, उसको पैसा देगा, उचित मूल्य देगा। तो हमको बाज़ार में भी वो सड़ के नहीं जाएगा, बहुत बड़े बड़े जो ज़रूरत से भी बड़ी नहीं होगा, जितना चाहिए देश सरकार में और हमको बेचने उतना ही उत्पादन होगा, क्योंकि हम ऐसे ही करके खेती लगाओ तो जिन जिस जिस कृषक ये एप्लीकेशन में ऐड ही और सबको ऐड करना पड़ेगा, जो जिसका खेती लगाना मन ही उसको ऐड करना पड़ेगा।
और उसको बेचने का संपूर्ण व्यवस्था सरकार ने लेना पड़ेगा। कहाँ पर बेचना है, कितना मंडी बनाना है, कितना सुपर मार्केट बनाना है, कैसे उसको वहाँ पर आदमी को रोजगार देना है। एक आदमी तो काम कर नहीं सकता है ना, और वहाँ पर आदमी तो चाहिए। आदमी को कौन चाहिए? वही गांव का, वही शहर का, वही बाजार का, वही जगह का, वही खेत का आदमी चाहिए काम करने के लिए, और सबको रोजगार भी मिलेगा, रिस्क भी नहीं होगा। एक कृषक कभी बेचेगा, कभी मशीन किनेगा, कभी खेती लाएगा, कभी जाके बेचेगा, कभी डीलिंग करेगा, कहाँ पर जाके बेचेगा, गाड़ी का व्यवस्था करना चाहिए, मंडी में जाना चाहिए। और बहुत सारे बिचौलिया ने वहाँ पर सब खेती को खा देता है, नाफा सब कुछ खा देता है। कितना मुश्किल है कृषक को कि वो आदमी ने नहीं, सरकार ने नहीं समझता है। और अभी का बहुत सारा कितना कितना टेक्निकल ज़माना है, बैंक का कितना कितना प्रोसेस काम कर रहा है, कंप्यूटर और मोबाइल इतना टेक्नोलॉजी आया, इंटरनेट आ गया, और इसको हम प्रयोग करके हम खेती में एक सॉफ्टवेयर बना के, एक एप्लीकेशन बना के उसको सही तरीका से हमने उसको कृषकों को सर्वसुलभ कर सकते हैं। और जितना हमको खेती चाहिए, जितना हमको उत्पादन चाहिए, उतना ही हम निकाल सकते हैं। और कभी भी उस चीज़ का रेट भी नहीं घटेगा, क्योंकि उसका जितना आ, उसका हमको चाहिए तो उतना ही उत्पादन कर सकते हैं। कभी रेट भी नहीं बढ़ेगा उतना और रेट भी नहीं घटेगा, एक समान मूल्य प्राप्त होगा। किसी का भी कोई भी उत्पादन करके नष्ट करना नहीं पड़ेगा। एक खेती उत्पादन करने के लिए कितना लगाने जाता है, वो लगाने जब मिट्टी में गया तो मिट्टी में गया, वो कभी आप आपस फिर के नहीं आएगा, वहीं पर सड़ के जाता है, रस्सी सड़ के जाता है, थाकरा ये सब कुछ सड़ के ही जाता है। खेताला का मेहनत सब कुछ पैसा वहाँ ख़त्म होता है और खेती भी ख़त्म होता है। कितना घाटा होता है सरकार को। ये देश को चलाता है तो कृषक ही चलाता है। एक कृषक ने उत्पादन किया तो कितने आदमी व्यापार करके वहाँ पर बाँचते हैं, समझने का बात है। और मैंने आज आपको इतना ही ये जो एक टेक्निक है, सबको अच्छा करने का जो टेक्निक है वो मैं बताया। और दर्शकों, आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, सहयोग कीजिए, हेल्प कीजिए। मैं बहुत सारा खेती का टेक्निक लेके इस logical Agro Gyan में आऊँगा। आपने वीडियो अंतिम तक देख लिया, बहुत बहुत धन्यवाद। जय कृषि, जय कृषक।